वेल्कम बैक टू मैं चैनल आटिसन चलताक आप लोग सब कैसे हैं वैसे बहुत बढ़िया होंगे और आज है सावन का सेकंड सुभार तो उसी के बेस पर ये वीडियो में लेकर आई हूँ आप सभी के लिए स्लाइड बनाने वाली हूँ जो बहुत ही जादा स्पेशल है मैं माटीरियल्स यूज़ करने वाली हूँ वह भी आप देखी यूप क्या क्या मैं मैंटीय stuk करने वाली हूँ और आपको यह बनाना हो तो आप वैसे सकता है मुज़े फालो करके गे डिलोट पाल तो फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो चलिए हैब जो माटीरियल्स यह वो है दो शीट्स, सीजर, एरेजर, पैंसिल, स्केल, फैविकॉल, और कलर्स, और कटर दो जो शीट लीती है और स्केल से मेजर करके कट करना है अपन और यह 20 सेंटिमेटर लिया है मैंने फिर इसको कट करके सेम ऐसा एक और बनाएंगे क्योंकि दो चाहिए होंगे इसलिए और 20 सेंटिमेटर में 5 सेंटिमेटर 15.5 सेंटिमेटर कटर से उसको भी कट करेंगे क्योंकि स्लाइड आट बनाना है इस वज़े से 20 सेंटर में से कट करना पड़ेगा तो देखे मैं cutter से cut कर रही हूँ आप भी cutter से ही कीजिए क्योंकि blade से cut नहीं होगा proper तरीके से इस वज़े से ये final हो गया है cut अब जो cut किया था वो और जो एक और part लिया था उसको दोनों को paste करेंगे मैं आपको बता रही हूँ ऐसे paste करना है paste शिवलिंग और एक girl draw करेंगे उसमें curling करेंगे फिर करेंगे इस हो नहीं हो जो झाल जए रही होगा है करेंगे पनल वे एक और नहीं होगा है झाल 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 गर्ल और शिवलिंग भी अकट हो गए हैं अब मैंने वापे से मेजर्मेंट लिया हैं एक्चली मुझे स्लाइड बनाने हैं तो इसलिए मुझे मेजर करना था तो वो भी कट कर लिया अब उसके बाद में जो मैं बी सेंटर में लिखने वाली हूँ वो भी त्यूंकि बी सेंटर में होना चाहिए पूरा प्रॉपर वो तो इस वज़े से मुझे स्केल से उसको मेजर करना पड़ा अब मैं जो लिख रही हूँ जो भी आपको लिखना है वो लिख सकता और मुझे तो सावन शुवार के हाद एक शुपकामना यह लिखना था तो इसी वो लिख लिया है मैंने उसके बाद में मैंने देखा है कि हाँ यह बी सेंटर में तो है ना हाँ फाइनली बी सेंटर में था उसके बाद में फैवी कोल से जो एक और पार था जिसको कट किया था बी सेंटर स उसको paste करेंगे इसके उपर तो मैं paste करके बताती है आपको कैसे करना है से मैं झाल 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 को करेंगे उल्ड़ करेंगे उल्ड़ करेंगे ऊपको करेंगे इसके बताती है